हेलो गाइस, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आइए सीरीज नंबर 29 में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज हम सीखने जा रहे हैं difference between pie chart and donut chart. आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन में ये क्या है, Pie chart, ये क्या है, Donut chart. इन दोनों में क्या difference होता है, ठीक है, वही मैं आपको इस वीडियो से बताने वाला हूँ। ठीक है, जिन्होंने भी मेरी लास्ट टू लास्ट सीरीज देखी है वहां पर मैंने Pie chart और Donut Chart का सेपरेट वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वाला वीडियो आप वॉच कर सकते हैं। ठीक है, नहीं तो मैं आपको पहले यहाँ पर बता देता हूँ इन दोनों में क्या difference होता है। एक काम करता हूँ, मैं पहले इनको क्रिएट कर देता हूँ। ये कौन सा है, Pie chart. ठीक है, same as it is blank में सेलेक्ट करता हूँ, Donut Chart को भी इंसर्ट कर देता हूँ। ठीक है, एक काम करता हूँ, इनमें पहले डेटा सेट लेता हूँ, दोनों में सेम है। लेजेंड्स में सेगमेंट्स प्रेस करता हूँ, वैल्यूज में इस बार रखता हूँ डिटेल्स में, ये आपको दिख गया। अब Pie chart को सेलेक्ट करता हूँ, लेजेंड में सेगमेंट और यूनिट्स ऑफ वैल्यूज में। ठीक है, एक काम करता हूँ, दोनों को बराबर ले आता हूँ। ठीक है, अब आपको दिख रहा है। ठीक है, एक काम करता हूँ, इसको हाइड करता हूँ, इसको हाइड कर देता हूँ। अब आपको दिख रहा है। ठीक है, थोड़ा सा इसकी फॉर्मेटिंग कर देते हैं हम। लेट सपोज इस पर क्लिक करते हैं फॉर्मेटिंग के लिए, यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा। ठीक है, लेट सपोज इसकी हाइट और विड्थ बढ़ाना चाहते हैं, नहीं बढ़ाना चाहते हैं। ठीक है, बैकग्राउंड बॉर्डर को ऑन कर दीजिएगा, ये देखिएगा आप इसको क्लिक करते हैं, ये देखिएगा बॉर्डर लग गया। ठीक है, इस पर क्लिक कीजिएगा, फॉर्मेटिंग विंडो आ गई। ठीक है, एक काम कीजिए, title, legend, slicer, data level को मैं जल्दी जल्दी करता हूँ। ठीक है, वैल्यूज में एक काम कर लीजिएगा, बोल्ड कर दीजिएगा, थोड़ा सा इसका फॉन्ट साइज इंक्रीज कर देते हैं। ठीक है, अब एज इट इज इसी को कॉपी यहाँ पर पेस्ट करना है। ठीक है, होम पे जाइए, फॉर्मेट पेंटर पे जाइए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिएगा। ठीक है, एज इट इज आपने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। ठीक है, इसको भी हाइड कर दीजिएगा। अब आपको दिख रहा है। ठीक है, एक काम करता हूँ, जरा इसको भी मैं छोटा कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ से भी इसकी हाइट एंड विड्थ आप इंक्रीज एंड डिक्रीज कर सकते हैं। ठीक है, अब आपको दिख रहा है दोनों चार्ट मैंने यहाँ पर इंसर्ट कर दिए है, उनकी फॉर्मेटिंग मैं अप्लाई कर दी है। ठीक है, सेम कॉलम मैंने लिए हैं, सेम वैल्यूज मैंने यहाँ पर ली है। ठीक है, अब इन दोनों में difference क्या है, सबसे पहले पाई को देखिए आप। पाई में आप सर्कल बेसिस में कंप्लीट एरिया कवर है इसमें, और डोनट में क्या अंतर है, सेम एज इट इज है, लेकिन यहाँ पर जो एरिया है वो कंप्लीट नहीं है। बस दोनों में यही difference है। और एक चीज है, दोनों चार्ट में आपको ये सिमिलैरिटी मिलेगी, आप जो भी अपना डेटा प्रेजेंट करना चाहे वो परसेंटेज की फॉर्म में आप प्रेजेंट कर सकते हो। करेक्ट है।
यानी कि इन शॉर्ट में अगर बोलूं तो Pie chart में आप कंप्लीट एरिया आपको कवर होता है और इसमें नहीं होता है, इसमें आपको सिर्फ सर्कल में प्रेजेंट होता है। ठीक है, अब आपने समझ लिया। ठीक है, तो आज आपने सीखा कि कैसे हम Pie chart और Donut Chart को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, इससे हमें काफी मोटिवेशन मिलता है। और ये वीडियो जो हो सके वो ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी सीखने का मौका मिले। मिलते जल्द नेक्स्ट वीडियो में।